मैं बात कर रहा हूँ नगर निगम कमिशनर आमन वहीर सिंग बैस आईयस से आपके रहते काफी कुछ बदलाव देखने को मिला है स्मार्ट सिटी की दिशाम बहुत सारे काम ऐसे हुए हैं जो नजर आने सबसे पहले मैं बात करूँगा आपसे LED लाइट के बारे में LED लाइट के बारे में आपके क्या प्लान है और क्या आप लाइट में हमने कुल अभी तक लगबग 12,000 लाइट्स पूरे शहर में लगवा दी है इन लाइट को लगाने का मुख्य लाब ये होगा कि बहुत सारे कनेक्शन्स निगम के अभी तक अन्मीटर्ड थे उनकी मीटरिंग नहीं हो रही थी अब इन सब की इंडिविज्वल मीटरिंग भी होगी इसके साथ साथ जो जेनरल उजाला है शहर में उसमें वृत्धी होगी क्योंकि LED कम वाटेज के अंदर जाधा लियूमिनॉसिटी रखता है कुल लगबग साड़े सत्रह अजार खम्रे हैं हमारे पूरे शहर में इन सभी खम्रों में लाइट्स डग कर पंदरा माज तक तक तयार हो जाएगी तीसरे लाब जो हमको मिलता है वो यह होगा कि बिजली का बिल जो निगम काएगा LED लगाने से वो लगबग 60 से 65 प्रतिशत रह जाता है उरिजनल बिल का तो इसमें नगर निगम को मतलब आर्थिक रूप से काफी बच्चत होगी जी चौराहों का संदरी करण हो रहा है इसका क्या प्लान है कि चौराहों के संदरी करण के हमारे बेसिकली दो तीन इरादे थे उसके पीछे पहला इरादा तो यह था कि जो ट्राफिक कंजेशन वाले पॉइंट्स हैं शहर के अंदर उन में से ट्राफिक कंजेशन को थोड लगवा दी कुछ हमने स्क्रीन लगवा दी जिनके माध्यम से ट्राफिक रूल्स का भी प्रचारपसार होता है शेहर के बारे में जेनरल इंफरमेशन भी मिलती है और लाइट का भी इंप्रूवमेंट होता है तीसरा प्रोजेक्ट जो हमारा था चौरहा सौधरे करण के संब जो बार-बार धूल जम जाती है धूल उरती और लोगों को फिर प्रॉब्लम्स होती है उसकी वज़ा से वो अवाइट की जाए लेकिन सपना शेहर में आर्सीसी के उपर डामर पहले भी बिचाया गया था जिसका अनुभाव अच्छा नहीं था शायद आपी के करकल में व बेस यूज़ कर रहे हैं वो पहले से आरसीसी नहीं था जो डामर हम इस समय इस्तमाल कर रहे हैं वो सादा डामर नहीं है वो मस्टिक डामर है मस्टिक डामर बैसिकली waterproof होता है तो परफस यह था कि इस प्रकार का डामर किया जाए जिसके ऊपर ळाइंज और मार्किंग बड ये रोड लाइन्स बनवाएंगे तो वो उभर के आएंगे तो जो समस्या से पहले ट्रडिशनली आ रही थी आर्सीसी के बेस के ओपर डामर की वो इस केस में नहाएंगी पियम आवास के तहट कुछ अपने हाँ प्रकरण धर्ज हुएं उन प्रकरणस में नगर निगम के ओर ये आरोप लग रहे हैं कि मैं दोशी अधिकारियों के खिलाब कोई करवाई नहीं हुई है दो या तीन किसम के केसे हैं जो हमारे संग्यान में आए हैं प्रदान मंत्रियावास को लेकर एक केस यह है कि BLC घटक के अंदर जो लाब दिया गया है वो लाब किसी प्रकार की लेंदेन करके लिया गया है इस संबंध में कुछ रिकॉर्डिंग सामने आई हैं संबंध में कुछ शिकायतें भी सामने आई हैं जिनकी जांच अभी चल रहे हैं दूसरी किसम की शिकायते यह हैं कि AHP घटक के लिए भी कुछ लोगों को जो लाब दिया गया है उसमें कुछ ऐसे लोग हैं जो विचोलगी कर रहे हैं बीच में मध्यस्ता कर रहे हैं और निगम और लोगों के बीच में आके वसूली का उसको एक माध्यम बना रहे हैं इसमें किन-किन लोगों का हाथ है अभी इस चीज का क्लीर खुलासा नहीं हुआ बट यह वाली चीज भी अंडर इन्वेस्टेगेशन है मैं यह आश्वस्त करना चाहूंगा कि इनकेस इसमें निगम के किसी भी व्यक्ति का किसी भी प्रकार से दोश पाया जाता है तो उसके विरुत्य कड़ी करभाई की जाएगा अभी भी सडकें बन रही हैं और उसके उपर सीवर लाइन का काम चालो कर दिया गया और दोगी छेतर में ऐसा ही एक काम पत्रिका अकवार के सामने हुआ है कि जहां भी तीन महीने पहले सडक बनी है और उसके बीच से सीवर लाइन को खोती रही है सीवर प्रोजेक्ट ट्रिडिशनली सतना में बहुत धीरे चला है बहुत ज़दा प्रॉब्लम्स होई है उसकी वज़े से जिसके कारण हमने ये निर्ने लिया है कि शहर के जोन 2 और जोन 3 में सीवर का काम तदकाल प्रभाव से रोख दिया जाए इस निर्ने को लिये लगबग 2 हफते से ज़दा समय हो चुका है और यदि इस रोकने के बाद वहां पे सड़क को खोदा गया है तो ये बगार पर्मिशन के खोदा गया है इसका रस्टोरेशन भी कमपनी के द्वारा किया जएगा और इसका पेमिंट भी निगम के द्वारा भकतान नहीं किया जाएगा नालियं बन रही हैं अभी नर्मानादीन है जब की seever project अल्रेड़ी अपने अश्विकरे थे नाली और seever दो भिनने भिनने कारों के लिए होता है नाली का मूल भूत काम ये होता है कि जो storm water का पानी है जो बरसात का पानी है उसकी निकासी हो अभी श wärर के अंदर प्रोब्लम ये है कि जो टॉयलेट्स का पानी है जो सीवरेज का पानी तना के अंदर जोड़ा हुआ है ऐसे सिती होनी नहीं चाहेए सीवरेज के प्रजेक्ट से हम टॉयलेट्स को डिरेक्टली सीवर के पाफ पलीण से जोड़ देंगे और नालिया यथावत रहेंगी बरसाते पानी के निकासे लालता चौक से आपने सब्जी मंडी हटाने का एक बहुत अच्छा प्रयास किया लेकिन वो बीच में फिर रोग किया क्या रीजेन उसका? इनिशली हम लोगों को काफी सक्सेस्फुली तीन-चार दिल में शिफ्ट करने के बाद अच्छा फीडबैक मिला बट प्रॉब्लम यह हुआ था कि जब तक सारे लोगों को उस एरिया के एक साथ शिफ्ट नहीं किया जाता तब तक उन जगाओं पर बार-बार occupation होता है और जो जयस्थम चौग से लेकर और लालता चौग के बीच का congestion है वो खतम नहीं हो पाया हम लोगों ने ये प्लान किया कि हम लालता चौक और जैस्तम चौक से लेकि लालता चौक के बीच का जितना भी मार्केट एरिया है पूरी की पूरी सबजी मंडी को उठा कर और देंद्याल रसोई के पीछे शिप्ट करें ले वो वला प्रोजेक्ट हमारा लगबक कंप्लीशन पे हैं आज की तारीक में मेरा ख्याल बीस पच्चेस दिन उसमें और लगेंगे कंप्लीट होने में उसके बद एक मुष्ट सभी सबजी मंडी को हम महाँ पीछे शिप्ट करें आपने तालाब का बहुत अच्छा काम सहर के अंदर लिया लेकिन वो 10% साथ उसमें सफाई रहे गई थी उस कारण से फिर तालाब पूरी तरह से गंदे होने लगे ये बात बिल्कुल सही है कि जगदेव तालाब का जब हमने प्रोजेक्ट उठाया था तो उसमें इतनी जलकुम्भी थी कि पानी लगबग नजर नहीं आता था स्वचेपर सर्वेक्षन के दौरान हम लोगों ने इसको कॉंट्राक्ट आउट करके इसमें काफी मेहनत करके इसके सफाई कराई थी और ये बात भी बिल्कुल सच है कि आज की तारीक में वहां पे जलकुम्भी फिर से होनी प्रारूंब हो गई है हमारा प्लान ये है कि जब तक इसको हम पूरे यरली बेसिस पे कॉंट्राक्ट आउट नहीं कर देते तब तक हम हर 15 दिवस में एक पर उस तालाब की सफाई करवाएंगे इसके साथ साथ री डेंसिफिकेशन प्रोजेक्ट के तहट हमने सारे के सारे तालाब जो शेहर की है उनके मेंटेनेंस के लिए और उनके सौंदरी करण के लिए एक प्रस्ताफ बनाकर साथेकार समित्य को भेजा हुआ है मुझे ये उमीद है कि इस महीने में साथेकार समित्य से हमको अनमोधन मिल जाएगा और ये वाला काम भी एप्रिल से शुरू हो जाएगा एक बहुत तुर्टि पूर्ण कार मेरी समझ में आ रहा हमने पीवाम आवास में जिनको पैसे दी है उनके घर में सौचाले नहीं है तो क्या हम लोगों ने बेस ऐसा कभी दयार किया कि सौचाले पहले आवास बाद में यह वाला जो आइडिया है यह हम लोगों ने पिछले आठ महीने से इंप्लिमेंट करना शुरू किया है कि जह समय व्यक्ति जो है रसीत कटवा कर अपना कंस्रुक्शन शुरू करवाता है उस समय उसको तीसरी किष्थम तब तक नहीं देते जब तक उसका किचन और उसका शौचाले कंप्लिट में हो जाए तो यह निर्देश और एट महीने के असपस पहले मैंने दे दिये थे तो पिछले आठ महीने से इसका पाने अब लोग करवा रहे है जलावर्धन में पानी की जो अपने पब्लिक को शहरवासियों को बोला था कि पानी प्रयाप्त मिलेगा उस इसाब से पानी नहीं मिल रहा उसमें मुझे जो कमी समझ में आ रही है कि अपने हाथ दो नए एनिकेट बनने थे वो इस प्रोजेक्ट से दो एनिकेट माइनस कर दिये गया है सहद एक एनिकेट के लिए आपने अभी प्रयास सुरू किया है तो उस पे क्या है एक एनिकेट हम लोग बनवा रहे हैं उसमें डब्ली वाडी डिपार्टमेंट और निगम के माध्य हमसे जॉइंट सर्वे की कारवाही अभी चल रहे है टोपो शीट पगएर हम लोगोंने प्रक्यूर कर ली है और एक थर्ड पार्टी के माध्यम से उसका सर्वे हमने शुरू भी कर दे है तो जैसे ही वो सर्वे समाप्त हो जाएगा उसके आधार पे हम लोग इसका टेंडर निकाल देंगे एनिकेट का मुझे यह बताया गया है कि जो स्पॉर्ट है उसको देखते हुए लगबग तीन से चार महिने के स्टोरेज की विवस्त था और दमान एनिकेट के अलावा भी अपने पास हो जाएगी दूसरा प्रयास हम यह कर रहे हैं कि हम पूरे शहर में 24-7 पाइपलाइन से वाटर सप्लाइ का प्रजेक्ट जो इनिशन अमृत में जिसकी कर्पना भी की थी उसको पाइट बेसिस पर इंप्लिमेंट करने का प्रयास कर रहे हैं वर्ल्ड अराउंड यह देखा गया है कि यदि हम देड़ दो गंटी की सप्लाइए के जगह पर 24 गंटी की सप्लाइए करें तो पानी का जो यूज है वो लंपक 40 परसंट कम हो जाता है विकास हमारे अंदर भी यह टेंडेंसी होती ही कि पानी से फें गंटी के लिए आ रहे है तो जितना पानी हम भरके स्टोर करके रख सके वो रखते है दूसरी प्रॉब्रम यह है कि वाटर मीटर ना लगने की वज़ा से यह पता ने लगता कि कौनसा आदमी पानी बलबाद कर रहा है कौनसा आदमी उसको सुविधा के लिए अपने अस्तिमाल कर रहा है और तीसरा है कि क्योंकि टोंती बहुत जगा से निकाल ली जाती है तो पानी लगातार देड़ घंटे-दो घंटे के लिए वेस्ट होता है हमारे यह प्रयास है कि हम लगभग सौ मकान पहले प करेंगे नगर निगम पीपी यूजना के तहट जैसे विश्वासराव सब जीवंडी के जगे हम दे रहे हैं तो नगर निगम खुद भी तो उस जगे को डवलब कर सकता है उससे उसकी आय बढ़ेगी पीपी मोट पे कारे करने का लाब ही होता है कि उसमें कोई कैपिटल ए आप एक shopping complex बनाएंगे या दुकाने बनाएंगे तो जो upfront हमको खर्चा करना पड़ेगा वो बहुत जादा है हमारा प्रयास यह है कि जो खर्चे हो केवल ऐसे कामों में हो जो लोगों से directly जुड़े हुए हो सडप, बिजली, पानी के उपर हम upfront खर्चा करना प्रेफर ऐसे capital expenditures जहां पर हमको future में आया हो सकती है लेकिन उसे किसी व्यक्ति को immediately लाब नहीं मिलेगा इनमें हम upfront खर्चा करने के बजाए उसको PPP बोट में लेना प्रेफर करते है चार इंजिनियरों ने कुछ गलत डंग से ID इस्तेमाल की थी उनके खिलाप आपने ID लाब की लेकिन FIR अफितक हम लोगों की तरफ से TI को FIR दर्ज करने के लिए letter जा चुका है in case उस letter की compliance में अभी तक FIR दर्ज नहीं हुआ है तो इसका follow में ज़रू करूँगा उसके तरफ और कुछ नया आप के हांसे है smart city को लेके सतना को कुछ नया आप दे रहे हैं जो हमारी नजर से बच दो तीन मेजर चीज़ें जो हम प्लान कर रहे हैं वो कुछ इस प्रकार है एक तो यह कि traditionally सतना के अंदर water logging की बहुत जादा problem है और हम लोगोंने एड होक बेसिस पे जगा जगा पे नालियां बना दी है जिनकी end to end connectivity नहीं है हम लोगोंने लगबग 2 करोड का एक special और उन चार नालों का काम हम अगले महिने से शुरू कर देंगे उनका tender हम लोगोंने फ्लॉट करते है तो हमें उमीद है कि उसे water logging थोड़ा से रडियूस हो जाएगा दूसरा major काम जो हम अभी कर रहे है वो यह है कि हम जैसा मैंने पहले भी आपको चौराहों के टाइम पर कि हम dust free शहर को बराने की कोशिश कर रहे है उसके लिए दो major काम कर रहे है पहला काम यह कर रहे है कि जो आपका flyover जैसे बन रहा है उसके नीचे बहुत सारी ऐसी जगह है जहां पर धूल लगातार जमी हुई और लगातार वो उड़ती रहती है और recycle होती रहती है उन जोन बनाएंगे इस प्रकार से अगर यह प्रोजेक्ट हमारा successful होता है तो इस चीज़ को हम पूरे के पूरे flyover के नीचे कर लेंगे वो accessible नहीं रहेगा green space पर वो देखने में अच्छा लगेगा और मिट्टी बिलकुल महां से खतम हो जाएगी तीसरा काम जो हम कर रहे है व वहां पे हम लोग pedestrians के चलने के लिए थोड़ा सा elevated platform बना कर उसके उपर पेवर दे रहे हैं क्योंकि यहां पे आम तोर पे शकायत मिनती है कि आम आदमे को चलने के लिए पैदल चलने के लिए रस्ता बिलकुल नहीं मैंता तो यह industry वाला initiative भी है और थोड़ा सा शेहर को pedestrian friendly ब पास एक अपना circuit house या भरोत नगर के बीच में कहीं यह दो तीन जगा है foot over bridge इसके लिए हम लोगों ने यह प्लान किया है कि एक इस शहर में अभी तक कोई एक word use होता है CMP CMP का मतलब होता है comprehensive mobility plan किसी भी शहर के master plan के साथ एक mobility plan बनना बहुत जरूरी होता है जिसमें हम यह बोले कि आपकी सीमा क्षेतर के अदर लगबग इतने auto हैं लगबग इतनी busें हैं लगबग इतना सूतर सेवा की busें या services हैं लगबग इतनी private गाडियां हैं इतनी cycles हैं और फिर हम यह कोशिश करते हैं कि mobility को इस तरीके से plan करें कि जहां पर एक संसाधन खतम होता है वहां से दूसरा संसाधन शुरूर हो जाए तो इसके अंदल plan यह होता है कि हम buses के लिए bus stop बनाए bus stop बनाने के बाद वहां से auto मिल जाए auto से वह आपके घर तक बढ़ते होते हैं इस जो traffic related accidents होते हैं जो crossing पर होते हैं वो भी लगबग खतम होने के स्थिति में आ जाते हैं तो तीन जगा पर नहीं दो जगा पर हम लोगों इसको plan करके रखा हुए एक बार हमारा CMP बन जाता है तो इन दोनों concepts को हम जल कर लेंगे उसके बाद इस पर काम शुरू करेंगे मेरा एक सुझाओ था आपसे कि link road सपना में कई जगे हैं अगर हम traffic को divert करें लिंक road की ओर तो उससे भी traffic पर बहुत जादा फर्ग पड़ेगा जैसे river road national highway है इस पर traffic बहुत जादा है व्यंकट 1 से लेके यह आईशमान हस्पिटल होते हुए जीवन जोती से बस इस्टेंड तक सीधा एक रास्ता सिमर्यजव रहा निकलता है अगर इस link road को हम चोड़ा करके और इसको सुविधा जनक बना दें तो यहां से traffic coffee डाइवाड हो जाएगा river road का ऐसे ही हम इधर से ज सब्जी मंडी या फुटपात के दुकान वालों ने कभजा कर रख गए उसको भी हम link road अगर डबलप करें पीछे railway station की road को हम डबलप कर दें रात में रोशनी दे तो मतलब यह तिन चार सड़कें हैं इसमें station road और railway station की road पे already हमारा काम planned है उसमें जो culvert है हमारा कोटवाली क इसको सीधा करेंगे तो बाइपास के तरीके से काम करेंगा no doubt station road के अंदर भी दुकानों को पीछे shift करने का प्रस्ताव है एक हमारा Indra market और एक और market पाल का बाजार है वहांपे भी shifting करने का plan हमारा बना हुआ है उसमें थोड़ा सा revenue department के साथ हमारा two info चल रहा है कुछ समय से तो अब collector साब हमारे बीच में आये हैं नहीं तो उनके साथ में इस प्रस्ताव को discuss करके एक बार revenue वाला इशू उसमें resolve हो जाए तो वो अराम से shift हो जाएगा कोई issue और जीवन जोती और या यह भरुत बार अपसलिए मैं आपका जो suggestion है उसको under advisement लेता हूं एक बार मैं वि अभी tax को लेके कुछ विवाद हुए है एक बंदे से विवाद हुआ है जिसमें वो जिवलपूर refer किया गया है मुझे कल पता चला कि उसे paralysis हो गया उसके brain पे काफी चोटे आई है यह विवाद की स्थितियां क्यों यह कितनी गंभीर चोट है और उसको refer किया गया है मेरी ज जानकारी में यह है कि तालाबंदी की एक कारवाही के दौरा निश्चत रूप से एक कोई व्यक्ति है जुनको चोट आई थी और इस संबंद में मेरा ख्याल थान में कम्प्रेंट भी की कही है दोनों ही पार्टीस की तरफ से अफ़ाया गूई है मेरी जानकारी में तो एक